आज हम पढ़ेंगे फैराडेज लॉ। उससे भी पहले आपको ये पढ़ना है कि हम ये पढ़ क्यों रहे हैं। हमने पिछली क्लास में क्या सीखा था कि अगर हम किसी कंटेनर में NaCl का मॉल्टन स्टेट या सॉल्यूशन इलेक्ट्रिसिटी उसमें से पास करा दें तो क्या होता है, एक जगह इस पर आपको सोडियम मिलता है और इस पर क्लोरीन मिलता है। इसे बोलते हैं क्वालिटेटिव एस्पेक्ट। क्वालिटेटिव कि आप बता रहे हो कि आपको किस रोड पर क्या मिल रहा है, ये क्वालिटेटिव एस्पेक्ट है। पर वो कितना मिल रहा है हमें ये भी पढ़ना है। मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, N A C L, C U S O four किसी भी सॉल्यूशन में इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं हमें ये पता चल जाता है कि किस रोड पर क्या मिलेगा। अब हमें क्या सीखना है कि वो कितना मिल रहा है, इस रोड पर सोडियम कितना मिला, इस रोड पर क्लोरीन कितना मिला। इसके बारे में हमें किसने बताया था, माइकल फैराडे, ये लिखा। तो अब हम पढ़ेंगे qualitative aspect of electrolysis. Quantitative, quantitative का मतलब है आपको ये पता करना है कि कितना मिला सोडियम। ये हमें सबसे पहले किसने बताया था, माइकल फैराडे। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ लिखा है Michael Faraday was the first scientist who described the quantitative aspect of electrolysis. तो अभी हम पढ़ते हैं ये सब क्या है। इस सबको पढ़ने से पहले अभी पहले मैं थोड़ा आपको बता देती हूँ, उससे क्लियर हो जाएंगी कुछ चीज़ें। देखिए ये मेरे पास कंटेनर में मैंने प्लेटिनम रोड लगाई और ये मैंने ऊपर से क्या दिए, इलेक्ट्रॉन्स पास कराए। यहाँ पर हंड्रेड सोडियम थे, हंड्रेड एन ए प्लस, और मैं सिर्फ सेवेंटी इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड करा रही हूँ, सिर्फ सेवेंटी। तो फिर कितना सोडियम रोड पर जाएगा, सेवेंटी जाएगा। एटी इलेक्ट्रॉन पास कराऊंगी तो एटी जाएगा। That means यहाँ पर मुझे कितना सोडियम मिलेगा, सोडियम का वेट किस पे डिपेंड कर रहा है, आप उसको ऊपर से कितना चार्ज प्रोवाइड कर रहे हो। तो ये फैराडे का फर्स्ट लॉ है, जितना ज़्यादा आप इसको चार्ज प्रोवाइड करोगे उतना सोडियम इस रोड पर जाएगा। तो ये फर्स्ट इक्वेशन है, W is directly proportional to Q. अगर आप उसको हंड्रेड इलेक्ट्रॉन दे रहे हो तो यहाँ हंड्रेड सोडियम पार्टिकल्स रोड पर जाएंगे। तो सीधी सी इक्वेशन बन गई, W is directly proportional to Q. समझ आ गया? What is W? Weight of, weight of substance liberated, road पर कितना सब्सटेंस पहुंचा, और क्यू क्या है, जितनी क्वांटिटी ऑफ इलेक्ट्रिसिटी यानी जितना चार्ज आपने प्रोवाइड किया, ठीक है, जितने इलेक्ट्रॉन्स प्रोवाइड किए। अब I equals to क्या होता है, क्यू बाई टी। तो चार्ज इक्वल्स टू क्या होगा, I T. तो हम इसे ये भी लिख सकते हैं कि W is directly proportional to I T. ये बात समझ आ गई। उसके बाद W is directly proportional to I T, यहाँ पे इस प्रोपोर्शनैलिटी को हटाएंगे तो क्या आएगा, Z, तो बन गया जेड आई टी। तो ये आपका एक फॉर्मूला जनरेट हो गया, किसने दिया था, फैराडे ने, W equals to Z I T. अब आपको जानना है ये जेड क्या है। जेड को क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट। मैं आपको अच्छे से इसको डिटेल में बताऊंगी। सबसे पहले इसको निकालते कैसे हैं वो बताती हूँ। ओके, सबसे पहले तो देखिए, अगर कॉपर हो, कॉपर कितने इलेक्ट्रॉन लेता? सोडियम तो एक इलेक्ट्रॉन ले रहा है, कॉपर कितने लेता? कॉपर दो इलेक्ट्रॉन लेगा, टू। तो कॉपर टू इलेक्ट्रॉन ले रहा है, सोडियम तो एक ले रहा था। एक इलेक्ट्रॉन लेने पर कितना ग्राम सोडियम रोड पे जाएगा? Twenty three gram, twenty three units, क्योंकि एक सोडियम का वेट कितना होता है? ट्वेंटी थ्री यूनिट्स। तो एक इलेक्ट्रॉन लेके कितना वेट जा रहा था वहाँ? ट्वेंटी थ्री यूनिट्स जा रहा था। पर कॉपर दो इलेक्ट्रॉन लेके इसका मास होता है सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव, तो ये दो इलेक्ट्रॉन लेके sixty three point five unit जाएगा। तो मैं पूछती हूँ, कंपैरिजन रखो सब में, तो एक इलेक्ट्रॉन पे वो कितना जाएगा? कितना जाएगा? Sixty three point five divided by two. कोई अगर तीन इलेक्ट्रॉन ले रहा है, फॉर एग्जांपल एल्यूमिनियम थ्री इलेक्ट्रॉन्स लेके एल्यूमिनियम बनता है, इसका एटॉमिक मास होता है ट्वेंटी सेवन, तो एक इलेक्ट्रॉन लेके कितना एल्यूमिनियम जाएगा? सिर्फ एक पर इलेक्ट्रॉन बताइए, ट्वेंटी सेवन बाई थ्री। तो इसीलिए हमें क्या निकालना पड़ता है? Equivalent weight. Equivalent weight क्या होता है? Molecular weight divided by number of electrons. ये ध्यान रखना, इक्विवेलेंट वेट क्या होता है? Molecular weight divided by number of electron. तो कॉपर का equivalent weight sixty three point five divided by two, ऐसे एल्यूमिनियम का twenty seven divided by three, sodium का ट्वेंटी थ्री होता है तो twenty three divided by one, क्योंकि सोडियम सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन लेता है। ठीक, अब जेड किसके इक्वल होता है? Equivalent weight divided by nine six five double zero. मैंने बताया था nine six five double zero क्या होता है? एक मोल इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज होता है उसे क्या बोलते हैं? Nine six five double zero, Faraday's constant. ठीक है, ये अगली वीडियो में आपको दोबारा समझाऊंगी नाइन सिक्स फाइव डबल ज़ीरो कहाँ से आया। तो अब आप जेड निकाल सकते हो, equivalent weight divided by nine six five double zero. Equivalent weight कैसे निकालते हैं? Molecular weight divided by number of electrons. ठीक है, अभी बताऊंगी अभी ये जेड क्या है। सबसे पहले नोट्स पढ़िए एक बार। मुझे ये बताओ पहले कि जब मैंने इलेक्ट्रिसिटी पास की, रोड पर क्या मिल रहा है? इस रोड पे क्या मिल रहा है? सोडियम। इस रोड पे क्या मिल रहा है? क्लोरीन मिल रहा है। बिल्कुल सही बात है। हो क्या रही है? एन ए सी एल में रिएक्शन ही तो हो रही है। एन ए सी एल में क्या हो रही है? रिएक्शन। तो अब मैं ये बोलूँ मुझे कितना सोडियम या कितना क्लोरीन मिला रोड पर, या मैं ये बोलूँ कितनी रिएक्शन हो रही है, दोनों बातें सेम है। तो मैं क्या बताया था पहले, कितना सोडियम मिलेगा वो किस पर डिपेंड करता है, जितना आप उसको चार्ज प्रोवाइड कर रहे हो। सत्तर चार्ज दे रहे हो तो सत्तर ही सोडियम जाएगा। इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, ये रिएक्शन कितनी होगी किस पर डिपेंड करता है, जितना चार्ज उसको प्रोवाइड कर रहे हो। दोनों बातें सेम है। पहले मैंने क्या बोला, सोडियम कितना रोड पर जाएगा डिपेंड करता है आप उसको कितनी इलेक्ट्रिसिटी दे रहे हो, या ये पूरी रिएक्शन कितनी हो रही है ये किस पर डिपेंड करता है, उसको कितनी इलेक्ट्रिसिटी दे रहे हो। दोनों बातें क्या हैं, सेम। तो ये पढ़ के देखो, एन सी ई आर टी में यही लिखा है क्या, the amount of chemical reaction, the amount of chemical reaction which occur at any electrode एक रोड पर कितनी रिएक्शन हो रही है या कितना वेट इकट्ठा हो रहा है। ड्यूरिंग ELECTROLYSIS, ठीक, यहाँ क्या लिखा है, during ELECTROLYSIS is proportional to quantity of electricity pass through electrolytic solution या मेल्ट। किसी इलेक्ट्रोलाइट के सॉल्यूशन में या उसकी मॉल्टन स्टेट में जितनी इलेक्ट्रिसिटी पास कराओगे उतना वेट उस रोड पर जाएगा। मैं रिपीट कर रही हूँ, यहाँ पर कितना सोडियम इकट्ठा होगा डिपेंड करता है कि उसको कितना इलेक्ट्रॉन आप दे रहे हो। जितना इलेक्ट्रॉन दोगे उतना यहाँ पर सोडियम जाएगा। या इसको ऐसे बोल सकते हैं, the amount of chemical reaction काट के क्या लिख सकते हो, the amount of substance produced at any electrode, ऐसे भी लिख सकते हो। मैं यही लिखवाती हूँ वैसे, the amount of substance produced या लिबरेटेड एट एनी इलेक्ट्रोड, या इसको ये भी लिख सकते हो जो बुक में लिखा हुआ है, केमिकल रिएक्शन विच अकर्स। एक ही बात है, जितना वो सब्सटेंस लिबरेट होगा उतनी तो रिएक्शन हुई होगी, ठीक। अब उसके बाद डब्ल्यू किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, क्यू के अभी बताया था, ये भी बता दिया, ये भी। अब इनके नाम देख लो, डब्ल्यू वेट है, quantity of electricity, current, time, ये क्या होता है, इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट। अभी मैं समझा दूंगी ये होता क्या है। अब जेड किसके इक्वल बताया था मैंने अभी, इक्विवेलेंट वेट अपॉन में nine six five double zero, और इक्विवेलेंट वेट का फॉर्मूला मॉलिक्यूलर वेट अपॉन में एन। अब एक बार जेड को अच्छे से समझते हैं, ये जेड क्या है। देखिए मैंने यहाँ पर कंटेनर में सब्सटेंस लिया, कोई भी सोडियम लिया सपोज, मैंने एक कूलम चार्ज प्रोवाइड किया, सिर्फ one coulomb, one coulomb. W का फॉर्मूला क्या बताया था, डब्ल्यू किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, क्यू के। प्रोपोर्शनैलिटी हटा के क्या आया, जेड। अगर एक कूलम चार्ज प्रोवाइड करूँगी, वन कूलम, तो यहाँ पर जितना भी वेट मेरा सोडियम का इकट्ठा होगा वही किसके, वही क्या होगा, Z. What is Z? The amount of substance, ये वो उतनी मात्रा है किसी सब्सटेंस की जो कि इकट्ठी हुई है जब एक कूलम चार्ज, एक कूलम चार्ज मैंने प्रोवाइड किया है। या W इक्वल्स टू जेड भी तो था, तो एक कंटेनर में मैंने वन एम्पियर करंट वन सेकेंड के लिए पास कराया, एक एम्पियर करंट एक सेकेंड के लिए पास कराया, तो जितना यहाँ पर मैटर इकट्ठा होगा वही जेड होगा। तो जेड क्या है, दोनों डेफिनेशंस देख सकते हो। Amount of substance liberated at any electrode when one coulomb of charge is pass through electrode. किसी इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन में एक कूलम चार्ज पास कराया है, जितना सब्सटेंस इकट्ठा होगा वही जेड होगा। जैसे ये देखो क्यू वन वन कूलम, तो ये जेड क्या हो गया, डब्ल्यू के इक्वल। उसके अलावा ऐसे भी लिख सकते हैं W equals to Z I T. एक एम्पियर करंट एक सेकेंड के लिए पास कराया, उस समय जो भी वेट इकट्ठा होगा वही क्या होगा, जेड। तो ये भी पढ़ लो, it is the amount of substance liberated at any electrode when one ampere current pass through electrolytic solution for one second. ठीक है, तो जेड समझ आ गया। अब कुछ क्वेश्चंस ट्राई करते हैं ताकि इस पर कॉन्फिडेंस आए। सारे तीन क्वेश्चंस हैं, तीनों सेम है, दो एन सी आर टी के हैं और एक बोर्ड्स का है। तो एक बार देखते हैं बारी बारी से। सबसे पहले तो क्वेश्चन पढ़ो, इसमें क्या लिखा है? एक सोल्यूशन है कॉपर सल्फेट, ब्लू कलर का सोल्यूशन होता है, याद आ गया होगा। तो इसमें कौन से आयंस घूम रहे हैं कंटेनर के अंदर? C U two plus ions. ये बात तो समझ गए, कहाँ पे जाएगा? कैथोड पे जाएगा। सिखाया था ना किस पे जाएगा? कैथोड पे। आपने इसको इलेक्ट्रिसिटी दी, जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी दोगे उतना ज़्यादा कॉपर इस पर चढ़ता जाएगा। अभी बताया कौन सा लो है? Faraday का फर्स्ट लो। कौन, किस चीज़ का? ELECTROLYSIS का पहला नियम Faraday ने दिया था। जितनी क्वांटिटी दोगे उतना रोड पर सब्सटेंस इकट्ठा हो जाएगा। तो देखो copper sulphate, a solution of copper sulphate, ये देखो 10 मिनट के लिए इतना एम्पियर करंट उसमें पास कराया, पूछा है कितना कॉपर इकट्ठा होगा, यानी W equals to Z का फॉर्मूला लगेगा ये वाला। अब आई, आई की वैल्यू कितनी दे रखी है? 1.5 एम्पियर। टी की वैल्यू कितनी दे रखी है? 10 मिनट। 10 मिनट में कितनी सेकंड होंगे? 600 सेकंड। टी पता चल गया, आई पता चल गया, अब जेड नहीं पता। जेड का क्या फॉर्मूला बताया था? इक्विवेलेंट वेट अपॉन में nine six five double zero, और इक्विवेलेंट वेट का फॉर्मूला मॉलिक्यूलर वेट अपॉन में एन। कॉपर कितनी इलेक्ट्रॉन लेता है? 2। कॉपर का जो वजन होता है मॉलिक्यूलर मास, वो 63.5 है, तो उसको किससे डिवाइड कर दोगे? 2 से। ठीक, इक्विवेलेंट वेट आ गया। इस इक्विवेलेंट वेट को इस फॉर्मूला में पुट करो, इक्विवेलेंट वेट 63.5 अपॉन में 2 इंटू में nine six five double zero, सारी वैल्यूज़ यहाँ पुट कर दो तो जेड आ जाएगा और डब्ल्यू भी आ जाएगा ग्राम्स में। समझ आ गया होगा। एक और क्वेश्चन ट्राई करते हैं, ये वाला, ये भी एन सी ई आर टी का है। N I N O three, तो सोल्यूशन में कौन से आयंस घूम रहे हैं? एन आई टू प्लस। ठीक है, इसका जो मॉलिक्यूलर वेट होता है वो 59 होता है। ओके, तो इसमें टाइम दे रखा है आपको 20 मिनट्स, तो उसको मैंने सेकंड में कन्वर्ट कर लिया। 20 मिनट में कितनी सेकंड होते हैं? 1200 सेकंड। उसके बाद इसमें करंट दे रखा है, आई दे रखा है 5 एम्पियर, तो आई पता है, टी पता है, जेड नहीं पता। जेड का फॉर्मूला अप्लाई कर दो, ये वाला, ठीक है, और इक्विवेलेंट वेट का भी फॉर्मूला अप्लाई कर दो। तो इक्विवेलेंट वेट किसके इक्वल होगा? मॉलिक्यूलर वेट कितना था? 59, कितने इलेक्ट्रॉन लेता है निकल? 2 लेता है, अपॉन में 2, और यहाँ पे सारी वैल्यूज़ पुट कर दो, nine six five double zero as it is रहेगा। ये हम आगे पढ़ेंगे ये क्या है दोबारा से। और ये सारी वैल्यूज़ पुट करने के बाद आपका डब्ल्यू आ जाएगा इतना। एक और क्वेश्चन है, ये बोर्ड्स में आया था 2017 के बोर्ड एग्जाम में, ठीक है, तो एक बार वो पढ़ लेते हैं। देखो इसमें कहा है A G, calculate the mass of A G, कितना ए जी इकट्ठा होगा जब 2 एम्पियर करंट 15 मिनट के लिए पास कराएंगे। ये मोलर मास इस बार दे रखा है, पेपर में सब कुछ दिया होता है, और एफ की वैल्यू कितनी दे रखी है? Nine six five double zero. ये एफ होता है Faraday कांस्टेंट। ओके, देखो टाइम दे रखा है, मैंने एज इट इज़ लिख दिया, आई दे रखा है वो भी मैंने एज इट इज़ लिख दिया, ठीक है। उसके बाद इक्विवेलेंट वेट का फॉर्मूला लगा दो, ए जी कितने इलेक्ट्रॉन लेता है? 1 लेता है, तो इसका मोलर मास को 1 से डिवाइड कर दो, इक्विवेलेंट वेट आ गया, उसको यहाँ पुट कर दो, nine six five double zero से डिवाइड कर दो, जेड आ गया। जेड की वैल्यू रख दो, आई की वैल्यू रख दो, टी की वैल्यू रख दो। टी की वैल्यू कितनी है? 900। आई की वैल्यू कितनी है?
टू, जेड की वैल्यू ये सारी, तो आपके पास क्या आ जाएगा, डब्ल्यू। ओके, तो ये Faraday का फर्स्ट लॉ था, सिंपल था, बिल्कुल सिंपल था। क्या बताया इसमें कि जितनी जितनी इलेक्ट्रिसिटी ऊपर से पास कराओगे उतना इसके अंदर जो भी मैटर है वो इस रोड पर चलता चला जाएगा। मैंने बताया ना, हज़ार सोडियम ले लो और सिर्फ सात सौ इलेक्ट्रॉन दोगे तो सिर्फ सात सौ इलेक्ट्रॉन ही तो जाएंगे। एक सोडियम एक इलेक्ट्रॉन लेता है तो कितना सोडियम ऊपर लिबरेट होगा, सेवन हंड्रेड, उससे ज़्यादा तो होगा ही नहीं। समझ आ गया? तो ये क्या था हमारा फैराडेज का फर्स्ट लॉ। अब हमें पढ़ना है Faraday का सेकंड लॉ। ओके।